आज जो रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ उसको कई नामों से जाना जाता है। मूंग की दाल की बड़ी भी कहते हैं, मंगोड़ी भी कहते हैं, mangochi भी कहते हैं या मूंग की दाल के कोफ्ते भी कहते हैं। तो उसके लिए मैंने ये ली है मूंग की दाल आधा कप और उसमें डाले थे चार टेबलस्पून या दो मुट्ठी भर के चने की दाल। चने की दाल इसमें बहुत अच्छा नटी फ्लेवर लेके आती है और मैंने इसको लगभग छः से सात घंटे भिगोया था, यानी मैंने इसे रात को भिगो दिया था और ये दोपहर का क्लिप है मेरा। ये बहुत ज़रूरी है इसको इतनी देर तक भिगोना। मैंने दो मुट्ठी भर के डाला था इसके अंदर, या फिर चार से पाँच टेबलस्पून चने की दाल डालनी है। मैंने इसको भिगो लिया था। अब कम पानी के साथ मैंने इसे पीस लिया था। कोर्सली पीसना है, ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, यानी मोटा मोटा पीसना है। छः से सात मिनट के लिए मैंने इसे फेंटा था। अब मैं इसमें कुछ मसाले ऐड करूँगी। आधा चम्मच है काली मिर्च और काले ज़ीरा, नॉर्मल ज़ीरा है वाइट वाला, उसे पीस लिया था मैंने बराबर बराबर और आधा चम्मच इसमें डाल दिया। आधा चम्मच डाली थी कुटी हुई लाल मिर्चें और मिर्चें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। मैं इसमें हरी मिर्चें भी ऐड करूँगी क्योंकि मेरे घर में तीखा खाया जाता है। आधा चम्मच नमक डाला था, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम डाला था garam masala, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम डाला था chat masala. अब मैं इसमें डालूँगी ginger garlic paste. इसको पहले थोड़ा सा मिला लूँ मैं। उसके बाद मैंने इसमें आधा चम्मच भरकर ginger garlic paste डाला था। इसमें अदरक कम है और वो लहसुन जो है वो ज़्यादा है। आधा चम्मच भर के डाला है मैंने इसमें। और मैं डालूँगी इसमें एक medium size का प्याज और हरी मिर्च डाली है मैंने इसमें पाँच से छः। मैंने बताया आपको मेरे घर में तीखा ज़्यादा खाया जाता है, इसलिए आप अपने हिसाब से डालिएगा इसमें, लेकिन हरी मिर्चें और लाल मिर्चें दोनों डलेंगी। हरा धनिया डाला है बहुत सारा। अब मैं इसे थोड़ी सी देर के लिए फेंट कर पाँच से छः मिनट के लिए रख दूँगी और जब मैं अपने पकौड़े फ्राई करने वाली होंगी उस वक्त में मैं इसमें कुछ और चीज़ें भी ऐड करूँगी। इधर मैंने लिया है दो चुटकी खाने वाला सोडा और पाँच से छः सूखी हुई पुदीने की पत्तियाँ। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, पुदीने की पत्तियाँ ज़रूर डालिएगा आप, लेकिन कम डालिएगा। और दो चम्मच मैंने इसमें भरकर तेल भी डाला था गरम, उसकी वीडियो मुझसे स्किप हो गई, तो गरम तेल ज़रूर डालिएगा आप इसके अंदर दो चम्मच। मैंने अपने बैटर को रख दिया है फर्मेंट होने के लिए, तो मैं यहाँ बनाऊँगी अपनी gravy. तो उसके लिए मैंने लिया है वन फोर्थ कप ऑयल सरसों का, उसमें डालूँगी पाँच से छः करी पत्ते, दो साबुत लाल मिर्चें, एक चम्मच ज़ीरा और वन फोर टी स्पून लिया है मेथी दाना और वन फोर टी स्पून ही लिए हींग। मेथी दाना इसमें ज़रूर डालिएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो मेरे आ, सारे मसाले तड़क गए थे, तो मैंने इसमें डाला है वन फोर्थ कप प्लस एक टेबल स्पून पिसा हुआ प्याज, या फिर एक बहुत बड़ा वाला प्याज जो होता है वो। इसमें थोड़ा सा gravy ज़्यादा होती है, इसलिए हमें बड़ा प्याज चाहिए। अब मैंने इसमें थोड़ा सा salt डाला है ताकि मेरी प्याज जले नहीं लेकिन कलर चेंज कर दे। अब मैं इसके अंदर डालूंगी आधा चम्मच भरकर ginger garlic paste और इसे भी इतनी इतनी देर तक भूनूंगी जब तक इसका कच्चा पन्ना निकल जाए और ये थोड़ा सा कलर चेंज न कर ले। और उसके बाद मैं इसमें डालूंगी पिसे हुए मसाले। पिसे हुए मसालों में मैंने इसमें डाला था दो चम्मच भरकर पिसा हुआ धनिया, आधा चम्मच हल्दी डाली थी और एक एक चम्मच पिसी हुई लाल मिर्चें। मिर्चें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा।
और अब मैं इसको इतनी देर तक भूनूँगी जब तक मेरा मसाला एकदम सिल्की टेक्सचर में ना आ जाए। लगभग 20 से 25 मिनट लगते हैं मुझे अपने मसाले को भूनने में। तो इधर मैं अपने मसाले को हल्का हल्का पानी डालकर भूनती रहूँगी और दूसरी तरफ़ मैं बनाऊँगी अपने पकौड़े। तो पकौड़े के लिए मैंने अपने ते, तेल को तेज़ गर्म कर लिया था और उसमें जल्दी जल्दी डाल दिए थे अपने पकौड़े ताकि मेरे तेल का जो है मेंटे जो टेम्परेचर है वो मेंटेन हो जाए और फ़ौरन ही कर दिया था उसकी आँच को स्लो। आपके पकौड़े बिल्कुल भी नहीं जलेंगे तेज़ तेल में डालने के बाद अगर आप जल्दी जल्दी डालेंगे उनको और फ़ौरन ही आँच को स्लो कर देंगे। सॉफ्ट भी बनेंगे और अंदर से गांठ भी नहीं रहेगी। बहुत अच्छी ट्रिक है ये पकौड़े फ्राई करने की। और अगर कच्चे रह भी गए तो कोई बात नहीं, हम अपने मसाले के अंदर उनको बॉईल करेंगे तो दाल अंदर तक पक जाएगी। 20-25 मिनट हो गए थे मेरे मसाले को भूनते हुए और बहुत अच्छे से भुन गया था ये, बिल्कुल सिल्की टेक्सचर हो गया था इसका। चार से पाँच कप पानी डाला था मैंने, इसमें पानी ज़्यादा जाएगा और पकौड़े डाले थे, आधे पकौड़े रह गए थे, सारे खा लिए गए थे क्योंकि वो बहुत टेस्टी थे। आधे से ज़्यादा तो खा लिए गए थे, सिर्फ़ बीस से पच्चीस ही पकौड़े बचे थे जो मैंने इसके अंदर डाल दिए और बहुत ज़्यादा टेस्टी बने थे गाइस। रूखे भी बहुत मज़ेदार लग रहे थे। पंद्रह मिनट मैंने इसको हल्की आंच पर पकाया और ये देख सकते हैं आप, सारा जो पानी था वो मेरे पकौड़े ने चूस लिया और ये डबल हो गए। और मैंने अब इसमें डाल दिया है garam masala, हल्की आंच पर रखा है अभी भी मैंने इसे, और बहुत सारा हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद भी मैंने इसको लगभग पाँच मिनट के लिए दम पर रख दिया था और तैयार है बहुत ही मज़ेदार से मेरी मंगोचियाँ, मंगोड़ी या फिर मूंग की दाल के कोफ्ते, किसी नाम से भी पुकारिए, लेकिन बहुत ज़्यादा टेस्टी बने थे ये और बहुत सॉफ्ट थे। चावल के साथ, पराठे के साथ या रोटी के साथ बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगते हैं, किसी चीज़ के साथ भी खाइए आप। और मैंने आपको काट के दिखाया, गांठ भी नहीं है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। तो आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और अगर आपने चने की दाल कभी mangochi में ट्राई नहीं की है तो वो भी ट्राई करके देखिएगा। तो वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।